Welcome to Green Review channel, green signal for your next purchase. Beauties, आज मैं आपके लिए NY Bae lip crayon के स्वैचेस लेकर आई हूँ और इसका Review लेकर आई हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास एट शेड अवेलेबल है। ये मुझे कुछ इस तरह की पैकेजिंग में मिले थे। ये एक purplle डॉट कॉम से मैंने मंगाया है। मुझे ये इस बॉक्स में आए थे, वो भी बबल रैप होकर। तो आज मैं इसके स्वैचेस दिखाऊंगी और ये शेड्स कैसे हैं वो बताऊंगी, ताकि अगर आपको कोई शेड लेना हो तो आप इजीली चूज कर सको कि आपको ये शेड चाहिए, क्योंकि आपने ऑलरेडी मेरे वीडियो में इसके स्वैचेस देखे होंगे। तो आप देख सकते हो इसकी पैकेजिंग ऐसी है। ये लिप क्रेयॉन 2.8 ग्राम की क्वांटिटी में मिल जाता है, जो कि अच्छी खासी क्वांटिटी है इसकी। यहाँ पर ये पूरा पैकेजिंग करके आता है, आप देख सकते हो प्लास्टिक पैकेजिंग में है। यहाँ पर ये लोग ने इसका शेड मेंशन किया है, ये कौन सा शेड है। और बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि वो लोग बोलते हैं कि लिप क्रेयॉन पे ये लोग ने मेंशन ही नहीं किया है कि इसकी एक्सपायरी डेट क्या है या इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है। तो आप जब भी ये लिप क्रेयॉन खरीदते हो या परचेस करते हो तो आपको नीचे ये यहाँ पर दिख रहा है क्या, यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट। यहाँ पर ये लोग ने मैन्युफैक्चरिंग डेट दिया है इनका, और ये रैपर है ना, ये इसके ऊपर ही यहाँ पर मेंशन किया होता है। अगर आप इसको फेंक देते हो तो आपको इसकी डेट याद रखनी होगी कि इस डेट पे मैंने इसको परचेस किया था और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट ये थी और एक्सपायरी डेट ये है। तो इतना कुछ याद करने की तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये थ्री इयर्स की शेल्फ लाइफ के साथ मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है to best before three two thousand twenty two, तो थ्री इयर्स की शेल्फ लाइफ मिल जाती है, तो ये तीन साल से पहले ही आपका ख़त्म हो जाएगा। अब मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। इसको यहाँ से खोलेंगे तो ये पूरा प्लास्टिक रैप में दिया है ये लोग ने। इसकी पैकेजिंग ये लोग ने काफ़ी अच्छी की है। ये देखो, आप देख सकते हो यहाँ पर ये लोग ने मेंशन किया है कि इसकी प्राइस क्या है और मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है। तो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि हमेशा बोलते हैं वो कि यार इसके ऊपर मेंशन ही नहीं किया होता है। तो अगर आप जब पैकेजिंग खोलते हो तभी आपको दिख जाएगा इसकी पैकेजिंग क्या है। ये मैंने खोल लिया है, ये देख सकते हो आप 2.5 ग्राम, काफ़ी अच्छी क्वांटिटी मिल जाती है आपको। ये पीछे से ये निकल जाता है, पता नहीं क्यों इसकी पैकेजिंग इतनी कुछ खास नहीं है, मुझे इतना अच्छा नहीं लगा इसका, बट कुछ नहीं ना, ये तो निकल रहा है। ये हर किसी का निकलता है, क्योंकि मैं इससे पहले ऑलरेडी दो लिप क्रेयॉन यूज़ कर चुकी हूँ, तो ये हमेशा निकल जाता है। आप देख सकते हो यहाँ से, यहाँ से इतना फिलअप किया हुआ है। ये है इसका फर्स्ट swatch, आप देख सकते हो ये फर्स्ट swatch है। एक ही स्वाइप में आराम से लग गया है। ये शेड नंबर वन है क्वीन चॉइस। मैं स्क्रीन पर सारे शेड मेंशन कर दूंगी। तो ये क्वीन चॉइस है, इसके नाम बहुत अजीब लगते हैं मुझे। स्टे वर्की के भी नाम ऐसे ही बहुत अजीब है। नेक्स्ट शेड है shade number five, parting with Muscat. इसका ये शेड है, ये कुछ पिंक शेड में है, लाइट पिंक टाइप में, या पीच भी बोल सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छा शेड है।
इसके सारे शेड अच्छे लगते हैं और सारी स्किन पे जाएंगे। अगर कोई फेयर हो उसके ऊपर भी अच्छा लगेगा और कोई वेटिश हो उसके ऊपर भी अच्छा लगेगा। नेक्स्ट शेड है shade number seven, first base special. इसका नाम है फर्स्ट बेस स्पेशल। ये भी पिंक काइंड ऑफ शेड है, आप देख सकते हो ये शेड पिंक शेड है ये। नेक्स्ट swatch देखते हैं। ये है shade number eight, swing like me. इसका भी शेड मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी आपके। ये लाइट पिंक या बेबी पिंक काइंड ऑफ है, ये ऐसा शेड है। ये पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी है इसकी, एक स्वाइप में लग जा रहा है और कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही। और ना इसमें मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज अच्छी है। नेक्स्ट शेड है शेड नंबर इलेवन। ये मैं ऑलरेडी यूज़ कर रही थी तो इसका यहाँ से जो था स्टिकर वो निकल गया, पर मैं स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी इसका नाम कौन सा है और ये शेड नंबर कौन सा है। ये न्यूड कलर है, मुझे कोई न्यूड कलर चाहिए था। काफ़ी अच्छा कलर है। अगर कोई ऑफिस गर्ल हो या फिर कोई कॉलेज वगैरह जाते हो तो उनके लिए काफ़ी अच्छा शेड है ये। ये मुझे शेड काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और मैं डेली यूज़ करती हूँ ये शेड को। नेक्स्ट शेड है shade number seventeen, in the scoring position. इसका नाम है इन द स्कोरिंग पोजिशन। ये भी शेड काफ़ी अच्छा है, ये भी काफ़ी अच्छा शेड है। आप देख सकते हो एक ही स्वाइप में लग जा रहा है। ये पिंक में भी है शेड, ये और ये पिंक शेड में थोड़ा बिलोंग कर रहा है। ये सारे शेड अच्छे लग रहे हैं। अगर आपको चाहिए तो मैं और इसको ब्रॉड करके दिखाती हूँ। ये शेड नंबर वन है। मेरा कैमरा कैप्चर कर रहा है या नहीं पता नहीं उतना। ये देखो, ये शेड नंबर वन है। अगर आपको और डार्क चाहिए तो आप इसको और ज़्यादा लगा सकते हो, तो और ज़्यादा डार्क शेड आ जाएगा। बट एक पिगमेंट, इसकी एक स्वाइप ही अच्छी है और पिगमेंटेड अच्छी है ये। और ये सेकंड वाला था, ये वाला शेड, शेड नंबर फाइव। नेक्स्ट वाला है शेड नंबर सेवन। ये पिंक ऑफ, ये पिंक काइंड ऑफ शेड है। शेड ना इसके मुझे सारे अच्छे लगे, इसलिए मैंने ऐसे शेड मंगवाए जो सबको अच्छे लगेंगे। ये भी एक पिंक शेड है, ये शेड नंबर एट है, आप देख सकते हो। ये सारे शेड है। और ये देखो, ये इसकी कैप है ना काफ़ी अच्छे से लग जाती है, ट्रैवल फ्रेंडली है और टाइट लगती है। आपको आवाज़ आ रही है क्या? ये देखो, खुलने में ये बंद ओपन होने के लिए अच्छा है और अच्छे शेड है। ये मेरे पास कुछ एट शेड थे जो मैंने आपको ट्राई करके दिखाए। अब मैं बताती हूँ कि स्मच होते हैं या नहीं।
ये स्मच हो रहे हैं। देखो, अगर आप इसको लगाते हो ना तो ये स्मच होते हैं। अगर ये matte lipstick नहीं है और इसमें थोड़ी शाइन है और कैसे लिक्विड lipstick होते हैं ना, वो स्मच नहीं होते हैं और ये स्मच हो रहे हैं, आप देख सकते हो। अगर आप इसको स्मच करोगे ना तो ये स्मच हो जाते हैं आराम से। और ये किस प्रूफ भी नहीं है। लाइक अभी मैंने मेरे हैंड पे किस किया, आप देख सकते हो ये ट्रांसफ़र हो रहा है, ये पूरे एरिया पे ट्रांसफ़र हुआ है। अगर आप कोई खाना वगैरह खाते हो या कोई कप से वगैरह पानी पीते हो या आ, पानी पीते हो ग्लास से, तो वो जब हम उसके ऊपर मुंह पे लगाते हैं हमारा ग्लास, तब वो उसके ऊपर ट्रांसफ़र हो जाएगा इजीली। तो ये किस प्रूफ बिल्कुल भी नहीं है, आप देख सकते हो। तो ये इसका Review था। इसका प्राइस ना नाइन्टी रुपीज़ है और ये मुझे कुछ डिस्काउंट में मिला है सेवेंटी या एटी फाइव रुपीज़ में। तो काफ़ी अच्छा रिजनेबल डिस्काउंट मिला है मुझे। तो इतने में और क्या मिलेगा ना, आप देख सकते हो ये लिप क्रेयॉन, इनकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। सिर्फ इसका एक प्रॉब्लम है कि ये जो नीचे वाला जो कैप है इसका ये निकल जाता है, बट आराम से लगा भी सकते हैं इसको। ये देखो सारे लिप क्रेयॉन मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे और मैं हाईली रिकमेंड करूंगी आप इस लिप क्रेयॉन को खरीदे, परचेस करें। और इतने कम प्राइस में आपको क्या क्या मिलेगा ना, और ब्रांड चीज़ मिल रही है। NY bae एक ब्रांड है जो purplle डॉट कॉम पे मिलता है, तो अगर ब्रांडेड चीज़ आपको कम रेट में मिल रही है तो मुझे लगता है आप उसको पहले परचेस कीजिए, क्योंकि हम लोकल lipstick खरीदते हैं 200-300 की, उसी रेंज में हमको ये वाले lipstick मिल रहे हैं इतने अच्छे लिप क्रेयॉन। अगर आप लैक्मे के लिप क्रेयॉन्स देखोगे, मेबलिन के लिप क्रेयॉन्स देखोगे, वो 800-900 की रेंज में है। वही रेंज में आपको थोड़ी कम क्वालिटी और अच्छे प्राइस में 80 या 85 रुपीज़ में आपको ये लिप क्रेयॉन मिल रहे हैं NY bae के। तो प्रॉब्लम क्या है ना, आप ले सकते हो ये। और ये मॉइस्चराइज भी अच्छी करती है आपके लिप्स को, लाइक लगाने के बाद आपके लिप्स ड्राई नहीं होते हैं और ना स्क्रम्बल होते। तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगी आप इस लिप क्रेयॉन को लो और लगाने के बाद आपको कैसे लगे, आपको यूज़ करने के बाद इसका रिजल्ट कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। सो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल बटन को दबाना ना भूलें। So thank you, bye bye, शुक्राना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।